हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Ingle And Sons और आज इस वीडियो में आप देखेंगे मुंबई का फेमस vada pav. Vada pav इसलिए फेमस है क्योंकि मुंबई में अगर आप देखेंगे, कभी अगर आप गए हैं मुंबई में, तो वहाँ पर एक बहुत ही भागदौड़ वाली ज़िंदगी है। आपको अगर एक कोने में आप रहते हैं, दूसरे कोने में ऑफिस है, तो वहाँ पर आप सुबह सुबह ऑफिस के टाइम तक पहुँच नहीं पाते हैं। इसके लिए आपको लोकल ट्रेन भी स्पीड से पकड़नी होती है और उसके बाद में आपका टिफ़िन, दोपहर के लिए टिफ़िन भी तैयार नहीं होता है घर में इतने सुबह में, तो आपको वहीं पर ऑफिस के ही एरिया में कहीं पर कैंटीन में या फिर कहीं पर पाव भाजी वाली या फिर vada pav वाली गाड़ी में आपको vada pav इस तरह से पाव भाजी खानी पड़ती है। क्योंकि अगर आप घर में खाने का इंतज़ार करेंगे तो आप ट्रैफिक को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। कंट्रोल मतलब ट्रैफिक को आप वो करके मैनेज करके नहीं कर सकते आसानी से। इसलिए आपको जहाँ पर ऑफिस में ड्यूटी कर रहे हैं, जिस भी ऑफिस में, तो दोपहर का जो लंच होता है आपको vada pav, पाव भाजी इस तरह का जो फूड है वहाँ का मुंबई का प्रसिद्ध फूड है, उसको खा के गुजारा करना पड़ता है। तो वही vada pav आज हम इस वीडियो में बनाएंगे। ये एक रेस्टोरेंट है सिक्किम में, आ, हमारा जो रेस्टोरेंट है उमास किचन नाम से, वहाँ पर ये बन रहा है। और बेसन सबसे अहम रोल होता है, बेसन पेस्ट किस तरह से तैयार होता है। अगर आपने शहद को बोतल से नीचे चम्मच में कभी डाला होगा तो वो जिस तरह से वहाँ पर कोलैप्स होता है चम्मच में, बॉटल से जिस तरह से चम्मच में उतरता है शहद, उस तरह से ये जो मसाला है, जो पेस्ट है बेसन का, ये होना चाहिए। बेसन आपका अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए, दानेदार होना चाहिए। अच्छी क्वालिटी का मतलब बेसन ओरिजिनल होना चाहिए और दानेदार, क्योंकि इसकी जो परत है vada pav की वो देखने में इतनी अच्छी लगती है। कोई भी आप, अगर आप फास्ट फूड का कोई भी आइटम देखेंगे वो दिखने में अच्छा नहीं लगता, लेकिन vada pav जो है वो बहुत ही देखने में सुंदर लगता है। तो अगर बेसन दानेदार है और आपने अच्छी तरह से उसको मिक्स किया है, कॉस्टिक सोडा का जो, जो खाने का जो मीठा सोडा जिसको बोलते हैं, उसका अहम रोल होता है। अगर आपने ये देखिए इस तरह से, इस तरह से होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए बेसन, क्योंकि ये बेसन जो है, जो आपने थोड़ी देर पहले जो बॉल देखा था, चेंडू देखा था, उससे उसके ऊपर इसकी कोटिंग आ जाती है। तो इस तरह से देखिए शहद की तरह बेसन जो है अगर आपने ऊपर से डाला है तो नीचे इस तरह से वो फिसलना चाहिए। देखिए इस तरह से शहद की तरह बिल्कुल। तो ये बेसन तैयार हुआ है और मसाला हमने पहले ही तैयार किया था और उसके हमने चेंडू भी तैयार करके रखे हैं। तो इस तरह से ये बेसन तैयार हुआ है और इसमें कॉस्टिक सोडा यानी कि खाने का जो सोडा है जिसको मीठा सोडा भी बोलते हैं, और थोड़ा सा नमक आप डालेंगे। कॉस्टिक सोडा ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और कम भी नहीं होना चाहिए। अगर कम होगा तो vada pav फूलेगा नहीं, जो वड़ा जिसको बोलते हैं, पाव तो खैर अलग रहता है, वो फूलेगा नहीं और ज़्यादा होगा तो वो कढ़ाई में जल सकता है, लाल हो सकता है, क्योंकि हमको गोल्डन कलर का चाहिए। जिस कलर का बेसन देख रहे हैं उसी कलर का वड़ा आना चाहिए, है ना। तो जब आप बेसन घोल रहे होते हैं उसी टाइम पे आपको कढ़ाई पर तेल रख के उसको गैस को ऑन करना होता है, क्योंकि तेल जब आप वड़ा जब डालेंगे कढ़ाई में तो तेल उस टाइम पे गर्म होना चाहिए और उसके बाद तेल को मीडियम करना पड़ता है, क्योंकि कोटिंग मोटी होने के कारण मीडियम तेल में ही वड़ा पकता है, क्योंकि अगर तेल ज़्यादा गर्म होगा तो वड़ा जलने का भी चांस रहता है। वड़ा जलाने के लिए दो चीज़ें रिस्पॉन्सिबल है, एक तो बहुत ज़्यादा गर्म तेल और दूसरा बहुत ज़्यादा सोडा। तो ये दोनों चीज़ कंट्रोल में होना चाहिए। इस तरह से सोडा मिक्स किया है। अब ये बिल्कुल सॉफ्ट हुआ है बेसन, पहले क्या था, ठीक था, बहुत स्ट्रांग था। जैसे ही आप सोडा डालेंगे तो वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा, इतना सॉफ्ट हो जाएगा कि आप जैसे वो सॉफ्टी आइसक्रीम खाते हैं ना, इस तरह से। देखिए तेल बहुत गर्म है और इसको ठंडा करने के लिए थोड़ा पानी के छींटे मारने पड़ते हैं, ठीक है। तेल को ठंडा कर दिया गया है और अब ये जो बॉल हमने मसाले के बॉल जो बनाए थे, इस तरह से बेसन में डुबाकर, और ये देखिए इस तरह से, इसका भी एक तरीका होता है, उंगली से ये डालना नहीं होता है और इसको मतलब चारों उंगलियों से फिसल ना माँगता है इसको ना, उसके अंदर कढ़ाई के अंदर चारों उंगली से। अगर आप उंगली से दबा के उसको डालेंगे तो उंगली के निशान उस पर आ सकते हैं और जो बेसन है वो हटेगा वहाँ से और आपका जो मसाला है वो बाहर दिखेगा। तो इसलिए वो चारों उंगलियों से फिसलना पड़ता है, मतलब उसको स्लिप करना पड़ता है उंगलियों से इस तरह से। तो ये आपको पता नहीं चल रहा होगा क्योंकि <coughs> इसके जो एक्सपर्ट होते हैं बनाने के लिए वाले, वो क्या करते हैं, बहुत स्पीड से करते हैं, आपको पता नहीं चलता है कि क्या एक्शन हो रहा है। ये देख, जबकि ये अगर आप स्लो मोशन में देखेंगे तो फिसल रहा है उंगली से इस तरह से। देखिए गोल्डन जैसे जिस कलर का बेसन था उसी कलर में ये बन रहा है, क्योंकि तेल बहुत गर्म हो गया था और उसको बाद में क्या कर दिया था, पानी के छींटे मार के ठंडा कर दिया गया था। तो इस तरह से वड़ा बनता है मीडियम तेल में और तेल पर और गैस पर, यानी कि फ्लेम पर, तेल पर और फ्लेम पर आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप कढ़ाई में पका रहे हैं, देखिए थोड़ा सा लाल हो रहा है, इसमें मतलब या तो तेल गर्म हो सकता है या फिर सोडा ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि कारागिर भी जब बनाता है तो उसको कभी-कभी अंदाज चूक सकता है, कभी-कभी चूक सकता है, कभी उसकी निग्लिजेंसी के कारण थोड़ा सा ये जो डी शेप यानी कि जो टेस्ट उसका होता है वो थोड़ा सा 19-20 हो सकता है, ठीक है। इसमें फिर भी टेस्ट का कोई 19-20 नहीं है, हल्का सा लाल दिख रहा है, क्योंकि जब हम रिकॉर्डिंग कर रहे थे उस समय ये प्योर गोल्डन में नहीं था, थोड़ा सा कहीं कहीं पर इसमें लाल जो पन है उसका उभर रहा था, क्योंकि मुझे लगता है सोडा तो ज़्यादा नहीं हुआ था, लेकिन तेल थोड़ा सा गर्म था, क्योंकि बाद आपने देखा भी होगा कि पानी के छींटे पड़ गए थे, तो तेल ठंडा करने की कोशिश की गई थी, लेकिन ठंडा शायद हुआ नहीं होगा। फिर भी ये भी जो है इस तरह से भी अगर आप देखेंगे, अगर आपको इस तरह से भी खाने को मिलता है इस कलर का, तो वो भी बेस्ट ही है। तो इस तरह से वड़े बनते हैं और इसमें आपको जो है कभी आपने अगर वड़ा नहीं खाया होगा तो वड़ा यानी कि सिंगल वड़ा नहीं, vada pav के साथ आपको खाना होगा, क्योंकि इसके साथ इसकी चटनी भी होती है। और जो चटनी होती है, जब आप कोई भी चीज़ बनती है तो कंप्लीट जो रेसिपी होती है उसके अनुसार बनने के बाद अगर आप उसे खाते हैं तो उसका मज़ा ही कुछ अलग होता है। देखिए ये वड़े बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अब इसको क्या है, एक अलग से एक जाली वाले बॉल में डालेंगे और उसमें क्या होगा कि इसका जो तेल है, क्योंकि सोडा जब हम लोग डालते हैं तो सोडा क्या करता है, तेल को खींचता है। तो सोडा तेल को खींचता है और इसमें तेल ज़्यादा होने का वो रहता है। तो जब किसी जाली वाली बर्तन में उसको डालेंगे ना, तो उसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो ऑयल जो है वो नीचे मतलब गिर जाएगा बर्तन में, यानी कि जो डिश है, वड़ा है, उस वड़े में कम तेल रहेगा, ठीक है। कहीं कहीं पर सोडा भी नहीं डालते हैं, क्यों पता है? क्योंकि सोडा डालने से क्या है कि जो बेचने वाला है <laughs> या जो बनाने वाला है उसका नुकसान ही है, क्योंकि इसमें ऑयल ज़्यादा लगता है। जितना सोडा ज़्यादा डालेंगे उतना ज़्यादा ऑयल खींचता है और वड़ा उसमें लाल भी आता है। तो कोई कोई बगैर सोडा का भी वड़ा बन जाता है, बना देते हैं लोग, है ना, क्योंकि मसाला उस तरह से डालेंगे और टेस्ट उस तरह से आएगा। लेकिन अगर सोडा नहीं डालेंगे आप, तो आपने कभी हल्दीराम और ये बीकाजी वगैरह का जो भुजिया खाए होंगे, तो उस भुजिया में एक मतलब क्रंची टाइप का होता नहीं है, क्रंची टाइप का होता है, मुंह में डालते एक सॉफ्टनेस रह जाती है। अगर आप सोडा नहीं डालेंगे तो वो सॉफ्टनेस आप इस वड़ा में नहीं देख पाएंगे, है ना। अगर आप सोडा नहीं डालेंगे तो सॉफ्टनेस नहीं आएगी और इसका जो कवर है, इसका जो कवर है वो भी ठीक नहीं होगा, जाड़ा नहीं होगा। अगर ठीक जो कवर अगर वो मोटा नहीं होगा तो खाने में मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि इसके बेसन में भी इतना टेस्ट आता है, जैसे कि आपको लगेगा कि ये जो ऊपर वाला जो बेसन है, कोटिंग है मसाले के ऊपर वाली, उसको खाएंगे तो ऐसा लगता है कि वाह क्या खा रहे हैं कसम से। मतलब कोई भुजिया अगर आप खाएंगे ना तो वो भी आपको लगेगा कि ना भुजिया नहीं भाई, मैं तो वड़ा ही खाऊंगा, लेकिन आपको टकरना चाहिए सही।
सही बनाने वाला या सही आपको किसी स्टॉल पे मिलना चाहिए कि vada pav ओरिजिनल जैसे बना हुआ। अगर आप चलते फिरते स्टॉल में अगर खाएंगे, कहीं रेस्टोरेंट में खाएंगे तो आपको वो टेस्ट नहीं मिलेगा। जहाँ पर भी आपके एरिया में फेमस vada pav मिलता है वहाँ पर अगर जाकर आप खाएंगे तो आप ओरिजिनल टेस्ट पा सकते हैं। तो यही है vada pav का। और vada pav का जो मसाला है उसका भी एक अलग से खेल होता है। vada pav जो बनता है वो वड़ा और पाव मिला के सिर्फ नहीं बनता है, इसके अंदर हरा मिर्चा भी होता है, हरी मिर्च होती है खड़ी, खड़ी मतलब अखी पूरी, और उसके बाद में उसकी चटनी होती है। चटनी आप कितनी भी बना सकते हैं, लेकिन एक जो कॉमन चटनी होती है वो होती है मूंगफली की। मूंगफली को पीस करके उसमें सूखा लाल मिर्च पीस करके डाल के उसमें और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स होते हैं, इंग्रेडिएंट्स जिसको हम कहते हैं, वो डाल के वो चटनी होती है। एक हरी चटनी होती है, एक सूखी होती है और एक गिल्ली होती है, यानी कि सूखी और गिल्ली, है ना। तो हरी चटनी जो होती है वो मिर्च और धनिया की होती है, और सूखी चटनी होती है वो लाल होती है, वो होती है मूंगफली की, यानी कि जिसको आप पीनट्स बोलते हैं, ग्राउंड नट्स बोलते हैं उसकी। तो ये देखिए कितने गोल्डन कलर के वड़े बन गए हैं, बहुत ही अच्छे वड़े बन गए। हमारे रेस्टोरेंट में वड़े बनते हैं और बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर सिक्किम में गैंगटॉक में एक ही ऐसा रेस्टोरेंट है मुझे लगता है, उमास किचन, जो कि मणिपाल गेट के सामने है। वहाँ पर आपको ये जो वड़े हैं मिलते हैं। यहाँ पर आपको चॉप मिलेगा, लेकिन वही चॉप है जो कि मैंने आपको बताया कि चॉप जब बनता है तो वो चॉप ही होता है। चॉप का टेस्ट अलग होता है, उसमें क्या है समोसे टाइप का होता है। वो जब समोसा जब ठंडा हो जाता है तो उसका जो क्यूटिकल है, जिस उसका जो कवर है, आप खा नहीं पाएंगे उसको, है ना, इतना थिक होता है और मैदे का होता है और कड़क होता है। वैसे ही चॉप का कवर हो जाता है, लेकिन वड़े का कवर, वड़ा ठंडा भी हो जाएगा ना तो भी आप वड़े का कवर खाएंगे तो भी आपको मज़ेदार लगेगा, क्योंकि ये एक क्रंची भुजिया की तरह होता है। और जैसे आप बड़ी बड़ी कंपनियों की भुजिया खाते हैं उसकी टेस्ट में और इसकी टेस्ट में कोई भी अंतर नहीं है, गारंटी के साथ। अगर आपने कभी नहीं खाया होगा तो एक बार आइए, जाइए वहाँ पर खा के देखिए। ज़्यादा महंगा भी नहीं है और आपका टेस्ट और आपकी जो मेहनत है, समय है, वो बर्बाद नहीं करेगा, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। और यहाँ के जो ये पकोड़े हैं वो भी बहुत फेमस है। और ये जो वड़े देखिए इस तरह से बिल्कुल गोल्डन कलर के आ गए, थोड़ा हल्का लाल हुआ है तेल गर्म होने के कारण, लेकिन वो पता नहीं चलता है, वो ना के बराबर है। तो इस तरह से।